बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back my YouTube family. कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। अल्लाह के फ़ज़ल करम से मैं भी ठीक ठाक और खैरियत से हूँ। और यहाँ पे मैं मसाले जात साफ़ कर कर के रख रही थी, क्योंकि ओपन किचन है ना, तो डस्ट वगैरह चली जाती है, तो फिर वो एक्चुअली साफ़ करके ना दोबारा रखना पड़ता है। और आज का दिन वैसे ही बड़ा बिज़ी रहा, क्योंकि मशीन भी लगाई हुई थी, कपड़े धोए, साथ सारा दिन इसी में थकावट में गुज़र गया। और यहाँ पर मेरे भाई की थी बर्थडे और उधर से आया था केक, तो वो हमारी पार्टीशन चल रही थी। मेरी बेटी कहती वो मैंने एंड वाला पीस खाना है, तो फिर मुझे उसको वो वाला निकाल के देना पड़ा। चलो मैं फिर थंबनेल से तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज का टॉपिक हमारा क्या है। मैं आपको मैंने कहा 27 rajab आने वाला, उससे पहले पहले मैं आपको वजीफ़ा बता दूँ। उससे ये होगा कि बहुत से लोगों को फ़ायदा होगा। वो बड़ा पावरफुल जिसे कहते हैं ना, वो वजीफ़ा है। तो मैंने सोचा 27 rajab से पहले मेरे बहन भाइयों को जिनको इस वजीफ़े की ज़रूरत है तो मैं उनको बता दूँ। ये वजीफ़ा इसलिए है कि मतलब आप जो दौलत के लिए, मतलब ये कहते हैं ना wazifa for money, दौलत के लिए ये वजीफ़ा है। और यकीन माने सबसे पहले बात वही आ जाती है कि हमने ये वजीफ़ा अगर करना है, जो मेरा बहन भाई ये वजीफ़ा करना चाहेगा, सबसे पहले नीयत में ये रखना है कि अल्लाह ताला हमारी सुनने वाला और वो सुनेगा, क्योंकि ईमान का अमल, यकीन का अमल, यकीन होगा तो हमारी दुआ भी कबूल होगी। सबसे पहले बात ही यकीन की होती है। यकीन होगी तो हमारी दुआ अल्लाह ताला नहीं रद्द करता। मैं हर अपने व्लॉग में यही बात कहते आई हूँ कि अगर यकीन होगा, यकीन से हम दुआ मांगेंगे, सजदा रेज़ होकर दुआ मांगेंगे, अपने नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता दे के दुआ मांगेंगे, तो हमारी दुआ रद्द नहीं होती। अल्लाह ताला ले देर करे सवेर करे, अल्लाह ताला दुआ ज़रूर कबूल करता है। बस ये आती है कईयों की जल्दी हो जाती है कबूल, कईयों की थोड़ा सा अल्लाह ताला आज़मा रहा होता है, लेकिन कबूल करता है वो हर दुआ। तो ये जो वजीफ़ा है ये आप, आप ये आप कर किसी भी टाइम सकते हैं। और लेकिन अगर मैं आपको बताऊं तो सबसे बेस्ट टाइम, क्योंकि ये कोई बहुत लंबा वजीफ़ा नहीं है, ये एक सूरत है, छोटी सी सूरत है जिसको आपने सिर्फ एक दफ़ा पढ़ना है।
मतलब कोई बहुत लंबी नहीं, मैं आपको इधर अभी स्क्रीन पे आपको शो कर देती हूँ, सिर्फ एक दफ़ा पढ़नी है ये सूरत, सूरत अल-निबा, ये आपने सूरत पढ़नी है। और ये इसका बेस्ट टाइम अगर मैं आपको बताऊँ ना, तहज्जुद, जो तो तहज्जुद की नमाज़ के लिए उठते हैं, सबसे बेस्ट टाइम उस टाइम कहते हैं ना अल्लाह ताला हमारे बहुत करीब होता है, हमारी शाह रग से करीब तो वो हर टाइम रहता है, लेकिन अल्लाह ताला कहते हैं ना उस टाइम इंसान के साथ होता है, उस टाइम हम जो दुआ मांगे वो वैसे कबूल होती है तहज्जुद टाइम। तो सबसे बेस्ट टाइम मैं तो रेकमेंड करूँगी कि तहज्जुद के टाइम इस वजीफ़े को कर लिया जाए, क्योंकि ये सिर्फ एक दफ़ा ही सूरत पढ़नी है और एक दफ़ा ही करने वाला ये अमल है। और ये आपको बेशुमार जिसे कहते हैं ना अल्लाह ताला आपको नवाज़ देगा। नीयत होनी चाहिए, अल्लाह ताला आपकी हर किस्म की परेशानी दूर कर दे और आपको गायबाना तरीके से आपकी मदद करना शुरू कर देगा। तो सूरत इस तरह पढ़नी है कि सबसे पहले आपने पढ़ना है तीन दफ़ा दुरूद इब्राहीम। दुरूद इब्राहीम पढ़ के आपने ये सूरत पढ़नी है, ये जो मैं अब आपको स्क्रीन पे आपको शो करने लगी हूँ ये वाली, ये सूरत निबा। तो ये सूरत नंबर 78 है, तीसवें पारे की पहली सूरत है, ठीक है ना। इसको सिर्फ एक मरतबा पढ़ना है और इसके अव्वल और आखिर, मतलब सूरत स्टार्ट करने से पहले और सूरत के आखिरी में ग्यारह ग्यारह दफ़ा दुरूद इब्राहीम पढ़ना लाजमी है। इसलिए कि कोई भी हम वजीफ़ा करते हैं ना, उसमें अगर हम दुरूद पहले पढ़ लेंगे और बाद में भी, कहते हैं हमारी दुआ सीधा अर्श तक जाती है, क्योंकि उस, उसके आगे भी हमने हसार बांध दिया, उसके पीछे भी हमने हसार बांध लिया, तो वो दुआ हमारी ऐसे ही मतलब एक कहते हैं ना पैक होकर, जैसे गिफ्ट को हम रैप करते हैं तो किसी को देने के लिए, वो दुआ हमारी ऐसे रैप हो जाती है, वो दरूद पाक में लिपट जाती है और वो दुआ फिर अल्लाह ताला को कबूल करनी ही होती है, क्योंकि उसमें हम हमने दरूद पढ़ा, अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपने दरूद भेजा, तो वो दुआ अल्लाह ताला हर हाल में कबूल करता है। सो अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दें, सब्सक्राइब कर दें, यह है कि थोड़ी बहुत सपोर्ट कर दिया करें। अगर नहीं भी अच्छी लगी तो काइंडली सब्सक्राइब कर दें। इससे ये होता है कि दूसरों को दूसरों का भला हो जाता है। बस यही थी मेरी आज तक की वीडियो, और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सा ख्याल रखिए और चैनल को कर लें सब्सक्राइब, और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।